HardHatEngineer hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं वरुण पटेल। इस वीडियो में मैं आपको Pipe Rack के कंपोनेंट्स के बारे में बताने वाला हूं। Pipe Rack जो होता है वो फैब्रिकेटेड प्रोडक्ट है। बीम, चैनल, एंगल, सेक्शंस, ये सारी चीज़ मिलके Pipe Rack बनता है। तो इस वीडियो में मैं आपको Pipe Rack के कंपोनेंट्स को क्या नाम से बोलते हैं और उसका फंक्शन क्या है वो डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। Please like and share this video and don't forget to subscribe. आप अभी Subscribe कर सकते हैं मेरा channel by just clicking subscribe button जो कि आपकी स्क्रीन के राइट हैंड साइड पे है। Pipe Rack का जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो है, उसको फ्रेम बोलते हैं। अभी फ्रेम क्या होता है कि वो बहुत सारे स्मॉलर कंपोनेंट से मिलके एक सेक्शंस बनता है। बेसिकली वो सेक्शंस ऑफ Pipe Rack है। यहाँ पे देख सकते हैं कि एक फ्रेम है, ठीक है, और ये, ये इसको ये पूरा जो सेक्शन है उसको एक फ्रेम बोल सकते हैं आप। या तो फिर ये वर्टिकल भी हो सकती है या तो हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन आपका जो फैब्रिकेशन ड्राइंग है उसके बेस पे आप फ्रेम का कंस्ट्रक्शन करते हैं और फिर उसका इरेक्शन करते हैं। अभी इसमें फ़ायदा क्या होता है फ्रेम का कि मोस्टली जो सारा भी असेंबली होता है वो ग्राउंड लेवल पे ही हो जाता है and then you have to erect entire section. तो उससे क्या हो सकता है, हो जाता है कि आपका जो फील्ड में जो वर्क है वो बहुत कम हो जाता है और आपका इरेक्शन और इंस्टॉलेशन बहुत फास्ट हो जाता है। अभी विद इन फ्रेम बहुत सारे अलग-अलग कंपोनेंट्स होते हैं, तो इसको मैं आपको ये एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट कंपोनेंट्स है हमारा उसको Transverse एंड Longitudinal बीम बोलते हैं। अभी ये जो है यहाँ पे इसको Transverse बीम बोलते हैं और ये जो है ये, ये पैरेलल जा रहा है यहाँ पे और यहाँ पे इस साइड में यहाँ पे, तो ये सारे जो है Longitudinal Beams है, ठीक है। इसका फंक्शन क्या है, Transverse एंड Longitudinal जो बीम होता है उसकी डिजाइन का मतलब है कि जो फोर्स, कोई भी मूवमेंट हो गया, शेयर प्रोड्यूस हो गया, लोड, एनी लोड कॉम्बिनेशन हो गया, उसको प्रोटेक्ट करने, स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करने का मतलब जो इंटरमीडिएट लार्ज स्ट्रक्चर्स होते हैं उसमें ये सारे बीम्स होते हैं, इसके ऊपर आपके Pipe Rack, पाइप ले किए जाते हैं, तो उसको सपोर्ट प्रोवाइड करने का, स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी देने का और जो लोड है उसको फाउंडेशन पे ट्रांसफर करने का, ये इसका Transverse beam and Longitudinal beam का फंक्शन हो गया। अभी जो लब-, बड़े स्ट्रक्चर होते हैं उसमें कैसा होता है कि इंटरमीडिएट Transverse बीम भी लगते हैं। ये एक सेक्शन है, यहाँ पे देखिए, ये जैसे कि ये सेक्शन है, तो यहाँ पे एक इंटरमीडिएट बीम लगा हुआ है, तो ये, ये इंटरमीडिएट बीम क्या करेगा कि ये फ्रेम को सपोर्ट करेगा और यहाँ पे जो आपका पाइप आएगा उसको भी सपोर्ट करेगा, तो सैगिंग नहीं होगा और स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी मिलेगा। तो ये आपका इंटरमीडिएट बीम है यहाँ पे इन बिटवीन, ये मेन आपका बीम है, ठीक है, Transverse बीम, और इसके यहाँ पे इंटरमीडिएट है और ये Longitudinal Beams है आपके यहाँ पे, ये हो गए।
नेक्स्ट है कॉलम। तो ये जो वर्टिकल स्ट्रक्चरल सेक्शंस है, I section, H section, depending on आपका स्ट्रक्चर की डिमांड, मतलब कितना लोड जाने वाला है उसके ऊपर उसका डिजाइन होता है, तो उसको ये Columns बोलते हैं। कॉलम का फंक्शन क्या है कि ये जो सारे का सारा लोड यहाँ पे फ्रेम पे आएगा, आप पाइप लेकर होगी, इक्विपमेंट आएंगे, फिन फैन कूलर हो गया, जो भी आएगा वो सारा लोड को कलेक्ट करके उसको फाउंडेशन पे लेके जाने का। तो ये हो गया कॉलम का फंक्शन। अभी जो लास्ट कंपोनेंट है जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वो है Bracing सपोर्ट्स। यहाँ पे देख सकते हैं Bracing आपको वर्टिकल ब्रेसिंग्स होते हैं ऐसे, और ये हॉरिजॉन्टल Bracing है विद इन द फ्रेम। यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल है और ये वर्टिकल ब्रेसिंग्स है। तो इस Bracing का फंक्शन क्या है कि ये स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी देते हैं और डिफॉर्मेशन होने से बता, बचाते हैं। साथ में ये पूरे का पूरा जो रैक कंस्ट्रक्शन होता है वो कैसा होता है कि मोमेंट रेजिस्टिंग होता है। जैसे विंड का लोड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, ये सारे का सारे टाइम पे इसको बराबर विदाउट फेल उसको खड़ा रहना है, मतलब गिरना नहीं है, ठीक है। तो ये जो सारा लोड होता है वो सारा, ये सारा सेक्शंस मिलके एक स्टेबिलिटी देते हैं पूरे स्ट्रक्चर को। तो Bracing का सपोर्ट ऐसा है कि ये डिफॉर्मेशन प्रिवेंट करेगा और क्रॉस विंड या तो जो भी लोड्स अनवांटेड लोड है उसको ये उस टाइम पे डिफॉर्मेशन होने से बचाएगा और एक्सटर्नल लोड को फाउंडेशन पे ट्रांसफर कर देगा यहाँ पे। मुझे उम्मीद है कि आपको pipe rack कंपोनेंट के बारे में पता चल गया होगा। Please do like and share this video. और आप pipe rack के बारे में या तो piping के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, please visit my website hardhatengineer dot com and don't forget to subscribe my channel. See you soon with new video. Goodbye, take care.